कई सालों से भारत में एनर्जी सप्लिमेंट की तरह इस्तमाल हो रहे हॉलिक्स को देश की सबसे बड़ी कंज्यूमर कंपटी हिंदोस्तान यूनी लीवर ने खरीद लिया है इस मंजर के लिए हुल को करीब 31,700 करोड रुपे खर्च करने पड़े वैसे ये पहली बार नहीं है जब हॉलिक्स का सौधा हो रहा है इसे बनाने वाले दो ब्रिटिश भाईयों ने 1969 में इसे गलाक्सो स्मिथ क्लाइन ग्रूप को बेचा था तब से ये GSK के पास ही है तो आईए जानते हैं हॉलिक्स के ब्रैंड बनने की दल्चस्प कहानी के बारे में दरसल हॉलिक्स को दो ब्रिटिश भाईयों विलियम हॉलिक को और उनके भाई जेमश ने अमेरिका में दात किया था जेम्स एक केमिस्ट थे जो अमेरिका में ड्राइ बेबी फूट बनाने वाली कमपनी के लिए काम करते थे। उनके चोटे भाई विल्यम 1869 में अमेरिका आये थे। जेम्स ने भी अपने भाई के साथ नौकरी करनी चुरू कर दी थी। लेकिन नौकरी के कुछ सालों बाद द प्रोडिक के लिक्विट में मिक्स हो जाने की योगिता के लिए यूएस पेटिन नमबर 278967 हासल कर दिया। और ये पेटिंट वाला पहला मॉल्ट इन मिल्क प्रोडिक बन गया। दोनों भाईयों ने 1908 में 28,000 पाउंड खर्च कर बर्षायर के स्लॉम में अपनी पहली य ग्रूप ने इसे खरीद लिया जो आज जीएस की ग्रूप है। वैसे तो भारत में हॉलिक्स की एंट्री कब हुई इसे लेकर कोई पुकता सबूत नहीं है। लेकिन इपोट्स की माने तो पहले विश्वयूत से लोटे ब्रिटिश आर्मी के भारती सैनिक इसे भारत लेक कराये थे। 1940 और 1950 के दर्शक में पंचाब, बंगाल और मदरास की रियासतों और देश के अनिस संपन परिवारों ने इसे सबसे पहले फामली ड्रिंक के रूप में अपनाया था। इंडिया न्यूज वाइरल की रिपूर।